नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम mithlesh sardar और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे यूट्यूब चैनल पे। आ, कल के डेट में एक न्यूज़ आई थी आपके हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के, के तरफ से हमारे जो स्टेट्स हैं उनके लिए। जैसा कि आप सबको भी पता हुआ कि कोरोना का जो नया वेरिएंट है omicron करके जिसका नाम है, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं जिनके केसेस, जिनको लेके हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने काफ़ी सारे प्रिकॉशन के लिए बोला है झार आपके स्टेट्स को, जिसमें कि हमारा झारखंड स्टेट भी आता है। क्योंकि मैं झारखंड से बिलोंग करता हूँ तो मैं झारखंड की ही बात करूँगा। तो देखिए इसमें अब क्या बात हो रही है कि जो भी जो आपके केसेस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं, जिसकी वजह से क्या हुआ कि फिर से जो हमारे जिम्स है, जो भी इस इंडस्ट्री से जुड़े हुए fitness industry से, उनको फिर से बंद किया जाएगा। तो देखिए काफ़ी दुखद घटना है और इसके लिए हम कुछ कर भी नहीं सकते हैं क्योंकि केसेस मतलब एक्चुअल में काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं। क्योंकि कल के डेट में झारखंड में एक हज़ार से ज़्यादा पॉजिटिव केसेस अभी एक्टिव है। तो आप सबको पता है कि कहीं ना कहीं आप इसके लिए प्रिपेयर हो जाइए कि अगले एक से दो दिन में जो हमारे जिम्स हैं उनको क्लोज़ कर दिया जाएगा। तो देखिए मैं सिर्फ हेमंत सरकार जो हमारी जो गवर्नमेंट है सिर्फ उससे उनसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि देखिए आपने हर सेक्टर्स में थोड़ी सी ढील दी हुई है, आपने हर जगह आपको 50% पे आपने सब चीज़ों को खोलने की अनुमति दी गई है। तो मैं भी सिर्फ आपसे हाथ जोड़ के ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा हमारे fitness industry की तरफ से कि हमारे जिम्स को भी बिल्कुल ही बंद ना किया जाए, क्योंकि आप सबको पता है कि ये हमारे लिए तीसरा lockdown है। पहले lockdown में हमने किसी तरह से सर्वाइव किया, दूसरे lockdown में हमारी हालत बहुत ही ख़राब हो गई तो और तीसरे lockdown में मुझे नहीं लगता है कि कोई भी इस इंडस्ट्री से जो भी रिलेट कर रहा, जो भी जो या जो जो भी इसमें ऑनर्स होंगे, जो वर्कर्स होंगे, जो ट्रेनर्स होंगे, इवन जो gym जाने वाले लोग हैं, उनको भी काफ़ी दिक्कत आने वाली है। और जो खासकर जो gym ऑनर्स है या फिर जो इससे रिलेटेड जो काम करते हैं, जिनका घर चलता है इससे, उनको काफ़ी दिक्कत आने वाली है। क्योंकि मुझे नहीं लगता कि कोई भी आज के डेट में इस lockdown की वजह से कोई भी सर्वाइव कर पाएगा। तो प्लीज़ आप इसके लिए कुछ गाइडलाइन निकालिए, कुछ इसका समाधान निकालिए बीच से। आ, मैं सिर्फ ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जैसे कि आपने अदर सेक्टर्स को 50% में खोलने की अनुमति आप, आप अगर दोगे तो आ, हमें भी बस ये दिया जाए कि एटलीस्ट कम से कम हम 50% की मांग नहीं कर रहे हैं, हम 20% की ही आ, मांग कर रहे हैं। 20% में भी हम अपना gym को रन करवा सकते हैं। जो भी हमें गाइडलाइन दी जाए, जो भी प्रोटोकॉल होगा हमारे लिए, जैसे gym को सैनिटाइज़ करना, इक्विपमेंट को सैनिटाइज़ करना। हमारे पास सबसे अच्छी चीज़ क्या है कि हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि जो भी क्लाइंट्स हमारे आएंगे वो डबल डोज वैक्सीनेटेड हैं या नहीं, वो देखना हमारा काम होगा। क्योंकि ये एक, एक ऐसी बिज़नेस है जहाँ पे हमें पता होता है कि कौन से क्लाइंट्स आ रहे हैं, किनको वैक्सीन लग चुका है, किनको डबल डोज पड़ चुके हैं, किनको किन्होंने वैक्सीनेशन किया हुआ है, नहीं किया है। लेकिन अदर सेक्टर में क्या होता है, जैसे ओपन मार्केट हो गया, जहाँ भी जो भी है, वहाँ पे क्या होता है कि जो पब्लिक होती है उनके बारे में पता नहीं होता है, जो भी दुकानदार होते हैं, तो वहाँ पे जो कोरोना के केसेस है वो फैल सकते हैं। लेकिन हमारे यहाँ क्या है कि हमें जो भी हमारे जो क्लाइंट्स होते हैं उनके बारे में हमें पहले से पता होता है, या फिर हम एक ऐसा प्रोटोकॉल अपनाएंगे या फिर हमें एक ऐसा गाइडलाइन दे देंगे कि जो भी लोग आएंगे, जो वैक्सीनेटेड होंगे डबल डोज, हम उनको ही अलाउ करेंगे, नए लोगों को हम अलाउ नहीं करेंगे। तो इस तरीके से आप बीच का रास्ता डील कर सकते हैं। लेकिन अगर हमें फिर से बंद कर दिया जाता है कि देखिए हमें भी पता है कि ये पंद्रह दिन का जो भी lockdown आप लगाने वाले हो, इसे नो डाउट आगे ये बढ़ने वाला है, क्योंकि हम सबको पता है, क्योंकि आप अगर पहले ही से एक महीने का अगर आप lockdown लगा देते हो तो पब्लिक में थोड़ी सी भगदड़ सी मच जाएगी। तो आपने, हमें भी पता है कि क्या होने वाला है, नहीं होने वाला है, लेकिन मैं आपसे सिर्फ ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि हमारी जो fitness industry है उसको भी ध्यान दें। मैं उन लोगों को का भी आपको मेंशन करना चाहूँगा कि बहुत से लोग जो हैं ये 2021-22 के दौरान उन्होंने नया सेटअप तैयार किया है, नया gym खोला हुआ है, तो उनके लिए तो सर्वाइव करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। आप सबको पता है कि ये इस बिज़नेस में काफ़ी पैसे लग जाते हैं और जाहिर सी बात है कि आज के डेट में सारा कुछ लोन पे ही होता है और बैंक से आपको भी पता है कि जो भी हमारा किश्ती है वो रुकने वाला नहीं है, आपके चाहे कोरोना हो चाहे ना हो, gym आपका खुला हो चाहे gym बंद हो। दूसरी जो चीज़ होती है जो हमारा रेंट होता है वो भी कहीं ना कहीं हमें देना ही होता है, gym खुले ना खुले। <clears throat> बहुत से लोग इसको मतलब आपको छूट देते हैं, बहुत से लोग नहीं देते हैं। खैर उनकी कोई गलती नहीं है क्योंकि उनमें उनका कोई मतलब दोष नहीं है, लेकिन मैं फिर भी बस ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा गवर्नमेंट से, जो भी हमारे सेंट्रल की गवर्नमेंट है या फिर जो हमारे स्टेट की गवर्नमेंट है, कि हमारे लिए भी कुछ ऐसा गाइडलाइन, कुछ ऐसा प्रोटोकॉल आप दिए, आप हमें दो, जिससे कि हम बीच का रास्ता अपना सके। हम जो भी मैंने मेंशन करा प्लीज़ उस पर आप एक बार ज़रूर सोचिएगा, क्योंकि gym बंद करने से फिर हमारे लिए काफ़ी मुश्किल हो जाएगी आगे चल के आज की डेट में, क्योंकि अब इस तीसरे lockdown में सर्वाइव करना बहुत ही मुश्किल है। तो मैं आप सभी लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप भी प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास जाए, जो भी इस इंडस्ट्रीज़ में है या फिर जो भी gym जाते हैं या जिम लवर्स है, जो भी काम करने वाले वर्कर्स है, gym ऑनर्स है, जिससे कि हमारी जो बात है वो सरकार तक पहुँचे और एटलीस्ट कम से कम कोई बीच का रास्ता जो गवर्नमेंट है वो हमारे लिए भी निकाले। तो आज की थी हमारी ये वीडियो, और इस वीडियो से फिर भी कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी सजेशन हो, प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। और अगर मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ subscribe करके बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे मेरी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।